हवा भी बेकसूर, दिया भी बेकसूर, उसको बहना है और इसको बुझना है ज़रूर। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम अवधेश और लेके हाजिर हूँ एक छोटी सी कहानी। कहानी कुछ यूँ है कि एक भिखारी था और उनका काम ही होता है रोज़ सुबह मांगना और फिर उसी जो मांगे हुए अन्न है या चावल है उसी को शाम में बनाते हैं, फिर खाते हैं, फिर अगले दिन की प्रिपरेशन करते हैं। एक दिन होता है क्या कि एक किसान के घर वो जाता है भिखारी और आवाज़ लगाता है कि भिक्षा दे दो, लेकिन होता क्या है कि कोई सुनता नहीं है। भिखारी भिखारी वहीं दरवाजे पर खड़ा रहता है और दो बार तीन बार आवाज़ लगाता है, फिर घर से जो गृहिणी है वो बाहर निकलती हैं, कुछ अन्न वगैरह उसको देती हैं, फिर वो भिखारी चला जाता है। भिखारी जाता है लेकिन वो सोचते हुए जाता है कि मैं रोज़ भीख माँगता हूँ और फिर दिन भर इस दरवाजे उस दरवाजे, फिर शाम में खाना बनाना होता है, फिर खाता हूँ मैं सो, फिर उसके बाद सो जाता हूँ। मुझसे थोड़ा सा खुशी तो ये किसान है, कम से कम ये आराम से बैठ के अच्छे से खाना खा रहा है और अपने परिवार के साथ समय बिता रहा है। फिर आ, समय बीतता है, किसान के घर में थोड़ी सी पैसे की ज़रूरत पड़ जाती है तो उसकी पत्नी कहती है कि आप साहूकार के पास जाओ और हज़ार रुपये लोन लेके आओ ताकि ये जो ज़रूरत की चीज़ है वो पूरी हो जाए। किसान क्या करता है कि वो सेठ के पास जाता है और हज़ार रुपये का जो लोन है या कर्ज है उसके लिए वो आग्रह करता है। सेठ क्या करता है कि उसको हज़ार रुपये कर्ज के तौर पे दे देता है। तो किसान सोचता है कि मैं तो दिन भर खेत में काम करता हूँ और उसके बाद फिर जा कर के साल भर में दो आ, दो तरीके का अनाज आता है, फिर हम लोग उसको बेचते हैं, फिर पैसा कमाते हैं, दिन भर धूप में रहते हैं। मुझसे ज़्यादा खुशी तो ये क्या है कि ये सेठ है, क्योंकि इसको कुछ नहीं करना, आराम से हवा चल रहा है, गद्दे लगे हुए बैठे हैं और कुछ पैसे का लेन देन करना है और इसी से आमदनी इसकी हो जाती है, लाइफ इसका अच्छा जा रहा है। अच्छा, फिर ये एक कहानी ख़त्म होती है। फिर होता क्या कि एक दिन सेठ जो है कि आ, उस जाता है कुछ कपड़े की उसकी रिक्वायरमेंट रहती है, फैमिली में कुछ फंक्शन वगैरह रहता है, तो वो कपड़े ख़रीदने जाता है। तो वो वहाँ पे देखता है कि आ, जो कपड़े का व्यापारी है उसके पास ढेर सारे गट्ठर लगे हुए हैं, ढेर सारे लोग नौकर चाकर सब काम कर रहे हैं और आराम से ऐशो आराम से उसकी लाइफ जा रही है, ढेर सारे पैसे वगैरह हैं। तो सेठ सोचता है कि मुझसे ज़्यादा खुशी तो ये है क्योंकि मैं तो गाँव में पड़ा हूँ, हज़ार पंद्रह सौ के बीच में ही कर्ज बांटता हूँ और उसी में से जो थोड़े पैसे बचते हैं उसी से अपना जीवन यापन कर रहा हूँ। फिर होता क्या है कि कपड़े के व्यवसाय कपड़े का जो व्यवसायी वो शहर जाता है और वहाँ पे देखता है ढेर सारे बिजनेसमैन और ढेर सारे जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो इकट्ठा थे, वहाँ पे एक पार्टी चल रही थी। कपड़े के व्यापारी ये सब देख कर के खुश होता है कि यार मैं तो थोड़े से कपड़े में के व्यवसाय में ही परेशान हूँ, ये सारे लोग देखो कितने अच्छे हैं, पार्टी वगैरह चल रही है। और ये सारी चीज़ें वो देख करके ना वापस घर आता है और बीमार हो जाता है। बीमार हो जाता है, फिर क्या है कि खिड़की के बाहर वो देखता है तो एक व्यक्ति था जो गाना गाते हुए जा रहा था। और ये जो गाना गाते हुए जा रहा था कोई और नहीं था, ये वही भिखारी था जो किसान के पास गया था भीख मांगने या फिर कुछ मांगने गया था, ताकि वो दिन का जो उसका समय है वो आसानी से गुजर जाए। तो होता क्या ना कि आपके पास जितनी चीज़ें हैं, क्योंकि देखो जितने ही आप अपने को स्कैटर्ड करेंगे समस्याएं बढ़ती चली जाएंगी और हर स्टेप पे आदमी सोचता है कि मैं यहाँ खुश हूँ, यहाँ खुश हूँ, यहाँ खुश हूँ, लेकिन वो हर लेवल पे समस्याएं भी आपकी अलग-अलग रहती हैं। तो आपके पास जितना है जैसे ही खुश रहे उसमें। Thank you.